Hello Everyone, Welcome to English Smart Class आज हम लोग हमारी 11 की हॉन्मिल की बुक की पहली पोयम पड़ रही है जिसका नाम है A Photograph दोस्तों आपको याद ही होगा इससे पहले की वीडियो में हमने इसके स्टांजा 1 की लाइन्स को डिसकस किया था आज हम इस पोयम की स्टांजा 2 और स्टांजा 3 की लाइन्स के बारे में बात करेगे चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि आज इस वीडियो में हमें क्या सीखने को मिलेगा आज इस वीडियो में हम लोग बात करेगे Explanation for Line 10 to 19 यानि की स्टांजा 2 और स्टांजा 3 उसके बात हम लोग Inlines के Analysis के बारे में बात करेगे चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं कुछ Difficult Words के बारे में इसमें सबसे पहले हैं हमारे पास Snapshot Snapshot का मतलब होता है An Informal Photograph Taken Quickly ये बेसिकली एक स्मॉल हैंड कामरा से खीची जाती है इसके बात Second Word है हमारे पास Labored इसका मतलब होता है Done with Great Effort and Difficulty कुछ काम बहुत जादा effort या difficulty से करना And the last and final word है हमारा Circumstances इसका मतलब होता है A Fact or Condition connected with or relevant to an event or action यानि कभी कबार कुछ circumstances ऐसे बन जाते हैं कि हम लोग अपना homework नहीं कर पाते हैं तो कुछ ऐसी conditions आ जाती हैं चलिए अब इन words को याद रखते हुए Lines को परते हैं Line No. 10-13 Some 20-30 years later अब 20-30 years यानि वो photograph इतनी old हो चुकी है She laughed at the snapshot कौन laugh करता है? Mother See Betty and Dolly She'd say and look how they dressed us for the beach The sea holiday यानि कि इन lines में जो poet है वो remember करती है कि किस तरह से जब उसकी mother उस photograph को देखती थी तो हसने लग जाती थी और वो हसते इसलिए थी क्योंकि उसे जो Betty और Dolly ने जो sea holiday के लिए कपड़े पहने होते थे उनको देखकर वो काफी जादा hilarious लगते थे उन्हें वो कपड़े दोस्तो आपको ये जो mother की laughter है ये काफी जादा below surface लग रही होगी बड़ी normal लग रही होगी बर इसके पीछी एक deep meaning भी है वो ये है और जब हम time के साथ साथ serious हो जाते हैं तो वो हमें जो youthful care होती है और पचपन की जो छोटी छोटी चीज़े होती है वो बड़ी silly लगती है जैसे की जब हम छोटे होते हैं तब हम holiday पे कहीं अगर बहार जा रहे हैं तो कितना effort डालते हैं अपने dress up पे लेकिन बड़े होकर हमें वो सारी चीज़े बड़ी ही क्या गेते हैं मजाकिया लगती है तो वही यहाँ पर poet की मदर के साथ भी हुआ आगे बात करते हैं line 10 to 30 यानि जो lines हमने अभी पड़ी उनके analysis के बारे में इसमें एक underline nostalgic current था यानि की मदर अपने बीते हुए समय को याद कर रही है उसके बाद जो poet है उसने यहाँ पर contrast create किया है और वो किस तरह से create किया है पहला तो जो mother है वो अपने youthful days को याद कर रही है और दूसरा जो surely है यानि की जो हमारी poet है वो अपने mother की laughter को miss कर रही है यानि की दोनों ही poet और poet की mother कुछ ना कुछ miss कर रही है एक अपनी youthful के happy days को तो वही दूसरी तरफ अपनी mother की laughter को And the last one, जो दोनों past की यहां पर बात हो रही है, उसमें laughter और happiness है, यानि कि जो वो photograph है, अगर वो कुछ sadness लेके आ रही है, तो वो अपने साथ एक happy time की memory भी लेके आ रही है. चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं line 14 to 15 की, सबसे पहले lines को पढ़ते हैं, was her past, mine is her laughter, both cry with the labored ease of loss. जैसे कि इससे पहले वले analysis में हमने बात करी थी, कि जो mother है, उसके लिए उसके youthful days अब एक past बन चुके है, तो वही दूसरी तरफ, poet के लिए उसकी mother की laughter. अब यह जो words है, both cry with the labored ease of loss. इंडीड, poet ने यहाँ पर बहुती खुबसूरत words को लिखा है, और यहाँ पर यह जो line है, यह हमें convey कर रही है, कि जो human है, वो बड़ा ही helpless होता है. जैसे कि अगर किसी की death हो गई है, उनकी family में किसी close one की, तो उनको at the end accept करना पड़ता है, वो कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि अगर एक person की एक बार death हो चुकी है, तो वो वापिस नहीं आ सकता. तो जो लोग पीछे रह गए हैं, उन्हें वो accept करना होता है, कि अब उनकी जो family member है, वो उनकी life से जा चुका है. और यह जो word है, labor is. यह एक oxymoron है. अब दोस्तों, आप सोच रहे होगे कि oxymoron क्या होता है. तो oxymoron basically एक poetic device है, जिसमें दो opposite words को आपस में एक साथ यूज किया जाता है. और यह words represent करते हैं, the difficulty and struggle one has through quote. दोस्तों, आप बात करते हैं, लाइन 16-17 की. सबसे बहले, लाइन को परते हैं, Now she has been dead nearly as many years. Finally, अब हमें पता लगता है कि जो poet की mother है, वो actually में death हो चुकी है. वो अब poet के साथ नहीं है. Next line, as that girl lived, and of these circumstances. और यहाँ पर poet हमें बता रहे हैं कि जो उनकी mother है, उनकी death को nearly 12 years हो चुकी है. Which is also the age of the girl in the photograph. और अपनी mother को खो देने का यह जो दुख है, यह poet के लिए इतना जादा है कि अब उनके पास कुछ कहने के लिए नहीं बचा. And she can only remember her laughter. वो अपनी mother की laughter को दुबारा सुन नहीं सकती. सिरफ वो laughter poet की memories में capture है. बात करते हैं अब poem की concluding and final lines की. सबसे पहले lines को read करते हैं. There is nothing to say at all. It's silence, silence. यहाँ पर poet ने बहुती जादा सुन्दर, beautiful words का use किया है और बहुती अच्छा wordplay किया है. क्यूंकि जो poet की mother की death है, उसने ultimately एक silence impose कर दिया है. But until its final line, the death has also encouraged the speaker to speak and to bring her mother back to a kind of life. इस poem के थूँ एक तरह से poet ने अपनी mother को एक दुबारा से life, एक दुबारा से उसकी memories को rejoin करने की कोशिश करी है. क्यूंकि ये poem उसने अपनी mother को याद करते हुए रिखी है. तो इस poem के थूँ उसने अपनी mother की laughter, अपनी mother की memories को दुबारा से जीने की कोशिश करी है. तो ये poem अब हमारी हेही पर खतम होती है. बात करते हैं कि आज इस वीडियो में हमें क्या सीखने को मिला. आज इस वीडियो में हमने mother और daughter के beautiful relationship के बारे में बात करी. और उसके बात हमने इस poem को एक gloomy, एक sad note पे खतम किया. क्योंकि जो poet है at the end finally reveal करती है कि अब उसकी mother उसके साथ नहीं है. और उसने इस poem को अपनी mother की याद में लिखा है. अपनी mother की memories को recreate करने के लिए दुबारा जीने के लिए इस poem को उसने लिखा है. और ये poem हमारी hon mil की book की पहली poem है. तो आप घर जाके इसके stanza 2 और stanza 3 की lines को दुबारा एक बार फिर से read करना ताकि आपको ये lines और अच्छे से समझा ज़ए. बात करते हैं कि इससे अगली वीडियो में हम लोग क्या सीखेगे. इससे अगली वीडियो में हम लोग इस poem के practice questions को discuss करेगे. तो दोस्तों मिलते हैं next time.